कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल Education with Gaurav में। तो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं uttrakhand Lt pedagogy, तो उसके लिए जो थ्योरीज थी वो हमने पढ़ ली है, तो अब हम करेंगे एमसीक्यू। ओके, तो फ्रेंड्स इसके रिगार्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि जो इसके छः सात वीडियो हैं वो एमसीक्यू के मैंने इन टॉपिक्स के ऊपर ऑलरेडी बना दिए थे पहले ही, और वो वीडियो जो है वो पहले ही डाल दिए थे, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने वो उस टाइम पर वो नहीं देखे थे। तो जिन्होंने नहीं देखे हैं उनका वो आप जाके देख लें, उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दूंगा, या मैं एक अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा चैनल के अंदर LT pedagogy MCQ practice set के नाम से। ओके, तो वहाँ से आप उसको देख सकते हैं, या उसका लिंक मैं डाल रहा हूँ वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सात टेस्ट उसके अंदर लगभग लगभग मैंने करवा दिए थे, और आज जो है, आज का जो टेस्ट है वो बेसिकली जो आपका मोटिवेशन वाला जो टॉपिक है अभिप्रेरणा वाला, उसके ऊपर हम करवाएंगे। ठीक है, तो आप लोग बने रहिए फिर मेरे साथ, और नोट्स के लिए मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट करें, जहाँ पे आपको टू हंड्रेड रुपीज़ फीस पे करके पेडागोजी नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने बात की, हम आज क्वेश्चन आंसर्स जो है वो आप करने वाले हैं। तो इसी सीरीज़ में जो मोटिवेशन है उसके ऊपर हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। पहला ही इसमें आपका क्वेश्चन है, सीखने की जो प्रक्रिया है उसमें अभिप्रेरणा वो क्या क्या रोल प्ले करती है। तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन आप खुद पढ़िए, मैं सिर्फ राइट आंसर बताऊंगा। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन बी होगा। शिक्षार्थियों के में सीखने के प्रति रुचि या इंटरेस्ट को डेवलप करना सीखने में की प्रक्रिया में अधिक अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन का महत्व है। ओके, अगला नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? यानी कि जो बच्चे इंटरनली मोटिवेटेड हैं उनके लिए कौन सी विशेषता सही नहीं है। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन है, आप पढ़िए इनको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन फर्स्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ वे हमेशा सफल होते हैं, तो हमेशा इस तरीके के एब्सोल्यूट आंसर जहाँ पर होते हैं वहाँ पर गलत होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। ओके, तो फ्रेंड्स अब हमेशा कोई भी चीज़ नहीं होती है, हमेशा वो सफल हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन वो हमेशा कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं, इतना है, है ना। नेक्स्ट आपके पास है, एक विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है ताकि वह प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण हो सके। यह विद्यार्थी डॉट डॉट है रूप से अभिप्रेरित है। तो यहाँ पर आप, आपके सामने चार ऑप्शन है, बताइए सही उत्तर क्या होगा।
तो राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट, आंतरिक रूप से वो अभिप्रेरित है, क्योंकि मेडिकल कॉलेज के अंदर दाखिला लेना बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम करना पड़ता है और वो कठिन परिश्रम वो कर रहा है, तो इसका मतलब वो खुद से जाए अंदर से मोटिवेट है, कोई ज़बरदस्ती आपसे तैयारी नहीं करवा सकता है नीट की, नीट जैसे एग्ज़ाम की। ओके, नेक्स्ट, अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार एक शिक्षक के द्वारा सीखने को संबंधित कर सकता है। तो जो टीचर है वो उसके सीखने को हम संबंधित कर सकते हैं किससे? यहाँ पर देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है। यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन सी, विद्यार्थियों से वास्तविक जो अपेक्षाएं हैं वो रखनी चाहिए टीचर को। ओके, वास्तविक मतलब जो एक्सपेक्टेशन हो सकती हैं पूरी वो रखनी चाहिए। नेक्स्ट आपके पास है संवेगात्मक रूप से अभिप्रेरित बच्चों की मुख्य विशेषता है। संवेगात्मक यानी कि इमोशनली जो मोटिवेटेड बच्चे हैं वो उनकी क्या विशेषता है वो हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन हैं दोस्तों, आपको राइट आंसर बताना है इसका। तो सबसे जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, अपने विचार प्रकट करने का उनका संतुलित तरीका। क्योंकि जब मान, मानसिक रूप से या संवेगात्मक रूप से स्थिर होगा बच्चा, अभिप्रेरित होगा, तभी वो अपने विचारों को संतुलित प्रकार से अभिव्यक्त कर सकता है। बाकी जो ऑप्शन है वो सारे के सारे नेगेटिव ऑप्शन है। अगला, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? तो यहाँ पर देखिए अलग-अलग चार प्रकार की चीज़ें आपको सामने लिखी हुई हैं। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। सीखने या अधिगम के लिए जो अभिप्रेरित करता है वो कौन सा है? तो राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन डी। ओके, लक्ष्य को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि। ओके दोस्तों, यानी कि जब ये तो उन्होंने भी अपने सिद्धांत के अंदर बताया है मैस्लो ने कि जब कोई इंसान अपनी जो लक्ष्य है उनको प्राप्त करने, प्राप्त करता है तो उसे क्या होती है, व्यक्तिगत संतुष्टि मिलती है और उसके बाद वो अगेन जो है वो उस काम को और तेज़ी से करता है। ओके, तो बेसिकली वो और ज़्यादा मोटिवेट होता है, है ना। हमने थॉर्नडाइक के नियम के अंदर, लॉ ऑफ इफेक्ट के अंदर भी ये चीज़ देखी है। ओके, थ्योरीज के अंदर हमने ये चीज़ देखी है। अगला देखिए, नेक्स्ट है आपके पास, मोहित को पढ़ाना, बच्चों को पढ़ाना अच्छा लगता है इसीलिए वो बीएड की प्रवेश परीक्षा के लिए खूब मेहनत करता है। तो कौन सा होगा यहाँ पर राइट आंसर?
तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए। ओके, यानी कि वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित है। ओके दोस्तों, चलते हैं आगे। नेक्स्ट, एक महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया। इस खबर को डॉट डॉट के आधार पर अच्छी तरीके से समझा जा सकता है। किसके आधार पर हम समझ सकते हैं कि महिला ने भोजन प्राप्त करने के लिए अपने बच्चे को बेच दिया? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी, ठीक है ना। पदानुक्रमिक आवश्यकताओं का सिद्धांत ये दिया है अब्राहम मैस्लो ने, जिसमें कि जो सबसे निचली आवश्यकता है उसमें आपका भूख, प्यास और मतलब जो बेसिक नीड होती है, है ना, वो चीज़ें सब आती हैं। तो सबसे पहले मनुष्य के लिए वो प्राप्त करना ज़रूरी होता है, उसके बाद द्वितीय स्तर पर बाकी चीज़ें आती हैं, सुरक्षा संबंधी आवश्यकताएं। तो बेसिकली यहाँ पर उसे भूख लगी थी, तो ये जो भी चीज़ें होंगी ये प्राइमरी लेवल की होंगी पदानुक्रम में, तो इसको प्राप्त करना उसकी प्रायोरिटी थी, इसीलिए। नेक्स्ट, आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी जो इंटरनली मोटिवेटेड है स्टूडेंट, वो क्या हो सकता है? यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है आपके सामने। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी के लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। ठीक है, तो जो आंतरिक रूप से मोटिवेटेड है ऑलरेडी, तो उसके लिए बाह्य पुरस्कार उस तरीके से मोटिवेट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपके पास उपलब्धि अभिप्रेरणा है, अभिप्रेरणा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है आपके पास चुनौतीपूर्ण जो कार्य हैं उनमें डटे रहना या असफलता से बचने की प्रवृत्ति, सफलता व असफलता को समान रूप से स्वीकार करने की तत्परता या बिना विचारे जल्दीबाजी में काम करने की प्रवृत्ति। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो कौन सा होगा? ऑप्शन जो बी है वो राइट आंसर है। असफलता से बचने की जो प्रवृत्ति है वो आपका उपलब्धि अभिप्रेरणा है, यानी कि बेसिकली उपलब्धि या जो अचीवमेंट है उस उसको ही अब एज ए मोटिवेशन लेना है कि आप अगर आपने जो है अगर ये काम नहीं किया तो आप असफल हो जाएंगे, आपकी उपलब्धि नहीं हो पाएगी, तो ये आपको मोटिवेट करेगा और आप असफलता से बचेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर राइट आंसर बी है।
नेक्स्ट है, राजेश अति लोलुप पाठक है, वह अपने कोर्स की पुस्तकें पढ़ने के अतिरिक्त पुस्तकालय भी जाता है और भिन्न प्रकरणों की पुस्तकें पढ़ता है। इतना ही नहीं, राजेश भोजन अवकाश में अपने परियोजना कार्य करता है। उसे परीक्षाओं के लिए पढ़ने के लिए अपने शिक्षकों तथा अभिभावकों द्वारा कभी भी कहने की ज़रूरत नहीं है कि वह वास्तव में सीखने का आनंद लेता नजर आता है। उस के रूप में सर्वाधिक बेहतर रूप से वर्णित किया जा सकता है। तो कौन सा प्रकार होगा उसका जब वो इतना ज़्यादा पढ़ने के लिए इंथु, इंथु, क्या कह सकते हो उसको मोटिवेटेड है अंदर से, तो कौन सा होगा इसमें राइट आंसर? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है। वो बच्चा आंतरिक रूप से बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड है, ऐसा स्टूडेंट है जो इंटरनली मोटिवेटेड है और ख़ुद से जो है उसका इंटरेस्ट है, तभी जाके वो इतनी सारी चीज़ें पढ़ता है, खुद भी पढ़ता है, लाइब्रेरी में भी जाके पढ़ता है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर है। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट है आपके पास, यदि पूर्व प्राथमिक स्तर पर बच्चों की खोज करने की अनुमति दे दी जाए तो बच्चों को खोज करने की अनुमति दी जाए तो वे संतुष्ट हो जाते हैं। जब उन्हें हतोत्साहित किया जाता है तो वे व्यथित हो जाते हैं, यानी दुखी हो जाते हैं। वे ऐसा की अभिप्रेरणा के कारण हो सकते हैं। तो किस कारण से वो डिमोटिवेट हो सकते हैं ये हमें बताना है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर जो कौन सा आंसर सही होगा, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अपनी उपेक्षा को कम करना। ठीक है ना, तो बेसिकली उस, उस वो जो है अपने खोज को करना चाहते हैं, यानी कि वो अपने दिमाग का इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें उतना मौके नहीं दिए जाते हैं, उन्हें हतोत्साहित किया जाता है, तो दुखी होंगे तो उन्हें ये होगा कि हमारी उपेक्षा की जा रही है। तो इसको कम करने, कम करना जो है उनकी अभिप्रेरणा का कारण, वैसा वे ऐसा अपनी उपेक्षा को कम करने की उनकी अभिप्रेरणा के कारण करते हैं। ठीक है ना, तो ये चीज़ है। अगला देखिए, हालाँकि यह स्पष्ट रूप से उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं के उल्लंघन में था। कैप्टन विक्रम बत्रा अपने देश को बचाने के दौरान कारगिल युद्ध में मारे गए, संभवतः उन्हें था। तो किस कारण से उन्होंने कारगिल युद्ध में वो मारे गए, यहाँ पर देखिए आप क्या चीज़ हो सकती है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी है, आत्मसिद्धि की प्राप्ति यानी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। जो आपके मैस्लो है उन्होंने अपने जो पदानुक्रम सिद्धांत है उसमें सबसे ऊपर जो चीज़ बताई है ना कि जब सारी आवश्यकताएं पूरी हो जाती है तो उसमें व्यक्ति फिर सबसे ऊपर के लेवल पर होता है, जिसको कहते हैं आप आत्मसिद्धि या सेल्फ एक्चुअलाइजेशन।
तो उन उन सब चीज़ों के अंदर वो और बाकी सब चीज़ों से हट चुका होता है। तो यहाँ पर उसके ऊपर चूँकि देशभक्ति सबसे ज़्यादा उसके लिए इम्पोर्टेंट है, तो इसीलिए वो आत्मसिद्धि के स्तर पर है। ओके, अगला देखिए, इनमें से कौन सा सिद्धांतकार यह मत स्पष्ट करता है कि बच्चे अपने बुद्धि विकास हेतु कठोर अध्ययन करते हैं? तो ये भी राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी है, मैस्लो, क्योंकि उनका मानना है कि जब बालक का जो की जो आवश्यकताएँ हैं वो पूरी नहीं होती हैं तो उस स्थिति में वो क्या करता है, कठोर परिश्रम करता है। उसको कठोर परिश्रम करने के लिए इंटरनली मोटिवेट होता है और इस तभी उसका बुद्धि विकास होता है। ओके, नेक्स्ट आपके पास है एक आंतरिक बल जो प्रोत्साहित करता है और व्यवहार परक प्रतिक्रिया के लिए बाध्य करता है, उस प्रतिक्रिया को विशिष्ट दिशा उपलब्ध कराता है, वो कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए अभिप्रेरण है और अध्यव अध्यवसाय है, संवेग है और वचनबद्धता है। तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए, अभिप्रेरण यानी कि मोटिवेशन। ओके, आंतरिक बल की बात हुई है क्योंकि। नेक्स्ट आपके पास है निम्नलिखित में से कौन सी शब्दावली प्रायः अभिप्रेरणा के साथ अंतः बदलाव में इस्तेमाल की जाती है, यानी कि उसके बदले इसको यूज कर सकते हैं, तो वो कौन सा होगा? पुरस्कार, संवेग, आवश्यकता या उत्प्रेरणा। ओके, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, आवश्यकता, क्योंकि आवश्यकता मैंने बताया था आपको साइकिल के अंदर भी कि सबसे पहले आती है नीड, फिर डिराइव एंड then आपका प्रोत्साहन, ठीक है ना। तो ये तीसरी जो चीज़ होगी यानी जो आपका मोटिवेशन होगा वो तीसरे लेवल पर आएगा, सबसे पहले पुरस्कार आवश्यकता, तो इसीलिए इसको अंतः बदलाव के साथ इस्तेमाल करा जा सकता है। फिर नेक्स्ट है आपके पास डॉट डॉट प्रेरणाएं अभि अभिभूतियों के संतुष्टिकरण की अवस्था तक पहुँचने और व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता को संबोधित करती है। तो कौन सी जो है प्रेरणाएं आपकी आपको व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता करने में संबोधित करती है? तो यहाँ पर है प्रभावी, भावनात्मक, तीसरा है संरक्षण उन्मुखी और चौथा है सुरक्षा उन्मुखी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन कौन सा, ऑप्शन ए, यहाँ पर ए नहीं, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, भावात्मक। ठीक है, तो भावात्मक प्रेरणाएं अनुभूतियों के संतुष्टिकरण की जो अवस्था तक पहुँचने के लिए आप व्यक्तिगत लक्ष्यों को प्राप्त करने की आवश्यकता आपको महसूस होती है। नेक्स्ट आपके पास राजेश गणित की समस्या को हल करने के लिए पूरी तरीके से संघर्ष कर रहा है, उसका आंतरिक बल जो उसे इस समस्या को पूरी तरह हल करने के लिए विवश करता है के रूप में जाना जाना चाहिए। तो प्रेरक, व्यक्तिगत विशेषज्ञ, संवेग या प्रत्यक्षीकरण। तो वो आपका क्योंकि आंतरिक बल की बात हुई तो वो उसका क्या हो जाएगा, प्रेरक हो जाएगा, जो उसको इस समस्या को हल करने के लिए प्रेरित कर रहा है और वो उसको संघर्ष करके उसको सॉल्व कर रहा है।
नेक्स्ट है आपके पास है अभिप्रेरणा चक्र यानी कि मोटिवेशन की साइकिल, इस संदर्भ में कौन सा सही है? तो देखिए यहाँ पर पहला है उत्तेजना, प्रेरणा, बल, सॉरी प्रबल बल, फिर आवश्यकता, उपलब्धि, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, उत्तेजना की कमी। तो ये है। नेक्स्ट आपके पास जो ऑप्शन है उसमें देखिए प्रबल प्रेरणा की आवश्यकता, उत्तेजना, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, फिर उपलब्धि, उत्तेजना में कमी, फिर आवश्यकता, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, उपलब्धि और, और उत्तेजना में कमी। फिर है आवश्यकता, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार, उपलब्धि व उत्तेजना में कमी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो आवश्यकता का जो सिद्धांत है वो आप मैंने आपको पढ़ा रखा है, साइकिल किस प्रकार की होती है। सबसे पहले जो है आपकी व्यक्ति की नीड होती है, देन डिराइव एंड देन उसको अचीवमेंट प्राप्त होती है। तो सबसे पहले जब आवश्यकता आएगी तब वो काम करने के लिए क्या होगा, उसके अंदर प्रेरणा उत्पन्न होगी, और जब प्राइम काम करने के लिए वो प्रेरित होगा तो वो क्या हो जाएगा, उसके अंदर एक बेचैनी होगी और वो परेशान हो जाएगा कुछ टाइम तक, और ये उसे उत्तेजित करेगा। तो फिर उसके अंदर उत्तेजित होगा और फिर वो जब उत्तेजित होगा तो वो उस लक्ष्य को प्राप्त करने के अकॉर्डिंग जो है वो काम करेगा, यानी लक्ष्य उन्मुखी उसका व्यवहार होगा। देन जब उसको उपलब्धि प्राप्त हो जाएगी उस स्थिति में उसका लक्ष्य उसे मिल जाएगा और इस स्थिति में उसका जो अंतर्नोद है वो शांत हो जाएगा और उसकी उत्तेजना में कमी आ जाएगी। तो इसलिए राइट आंसर ऑप्शन डी होना चाहिए, ठीक है। अगला देखिए, एक अध्यापिका यह सुनिश्चित करना चाहती है कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से प्रेरित हैं, वह इस संदर्भ में वह करेगी। तो आंतरिक रूप से अगर प्रेरित है तो उसके लिए क्या करेगी? ऑप्शन देखिए यहाँ पर, अंतिम परिणाम पर ध्यान देने के बजाय व्यक्तिगत रूप से बच्चों की जो अधिगम प्रक्रियाएं हैं उन पर ध्यान देना। ओके, तो आपका इंडिविजुअली बच्चों की जो अधिगम प्रक्रिया है उसके ऊपर ध्यान दिया जाएगा। अगला देखिए, प्राथमिक विद्यालय सॉरी विद्यालय शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों की को अभिप्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति को अपनाना चाहिए? तो यहाँ पर देखिए चार प्रकार की आपकी रणनीति है, क्या होना चाहिए प्राथमिक विद्यालय के बच्चों को मोटिवेट करने के लिए। तो जो राइट आंसर है वो ऑप्शन कौन सा होगा, सी हो जाएगा, ठीक है। बच्चों को उनकी इंटरेस्ट यानी रुचियों के अनुसार अपने लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें पाने के उद्यम उद्यम में सहायता करना, यानी उसके योग्य बनाना। अगला देखिए, बच्चों को अपने अध्ययन में प्रयास करने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए शिक्षकों को की आवश्यकता होती है। तो क्या किस चीज़ की आवश्यकता होती है?
यहाँ पर देखिए आप क्या हो सकता है, तो बच्चों को हमेशा प्रेरित करने की आवश्यकता होती है, सिंपल सी बात है यार, ठीक है। अगला देखिए, अभिप्रेरणा और अधिगम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? तो यहाँ पर चार बड़े बड़े ऑप्शंस हैं, इनको पढ़िए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन जितने भी हैं उसमें लगभग सब में केवल है और बी वाले में वो कह रहा है कि अधिगम में प्रेरणा की कोई भूमिका नहीं होती है, तो ये तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर बचे तीन ऑप्शन जिसमें कि सारे केवल वाले ही हैं, लेकिन यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए वो ऑप्शन डी होना चाहिए, क्योंकि अधिगम केवल तभी प्रभावी होता है जब शिक्षार्थियों में भीतरी प्रेरणा हो और सीखने की अंतर्निहित इच्छा हो। तो ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है, क्योंकि जब तक शिक्षार्थी के अंदर खुद जो है सीखने के लिए इच्छा नहीं है, उसका मन ही नहीं है, तुम ज़बरदस्ती उसको नहीं सिखा सकते, ठीक है ना। तो ये है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसे अभिप्रेरित शिक्षण का संकेत माना जा सकता है? माना जा सकता नहीं, माना जाता है। अभिप्रेरित शिक्षण यानी कि मोटिवेट मोटिवेशन टीचिंग। तो यहाँ पर देखिए, विद्यार्थी अध्यापक से प्रश्न पूछते हैं, विद्यार्थियों की उपस्थिति अधिकतम है, कक्षा में पूर्ण शांति है, या विद्यार्थी अपनी कॉपियों में नोट्स ले रहे हैं। तो ऑप्शन जो ए है वो राइट आंसर होना चाहिए, क्योंकि जब बच्चे इंटरनली बहुत ज़्यादा मोटिवेट हैं टीचिंग अपने पढ़ान पढ़ने के लिए या बच्चे सॉरी शिक्षण के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं किसी की क्लास के अंदर, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा फिर प्रश्न पूछते हैं क्योंकि वो अभिप्रेरित हैं। ओके, अगला देखिए, नेक्स्ट है आपके पास, प्रेरणा आमतौर पर के बाद होनी चाहिए। तो प्रेरणा किसके बाद होनी चाहिए, मतलब होनी चाहिए क्या होती है? तो यहाँ पर है नतीजे की जानकारी, प्रोत्साहन, दंड या पारितोषिक। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो ऑप्शन कौन सा राइट आंसर होना चाहिए इसका? यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है पारितोषिक, यानी कि आपका स्टिमुलस, ठीक है। तो बेसिकली जब हम किसी बच्चे को कोई स्टिमुलस प्रदान करते हैं तो उसके बाद वो और ज़्यादा उसके अंदर प्रेरणा मिल जाती है उसको और का, काम करने की, चाहे वो आपका पुरस्कार हो या कोई अन्य प्रकार के जो है सर्टिफिकेट हो सकता है या कुछ और चीज़ हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट, पढ़ाई को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से सबसे ज़्यादा क्या महत्वपूर्ण है? तो बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा दोस्तों। पढ़ाई के का जो है वो प्रेरणादायक माहौल सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगला, अपनी कक्षा के अच्छे छात्रों को प्रोत्साहित करने के लिए आप क्या करेंगे? यहाँ पर देखिए, उनकी प्रशंसा करेंगे, दोस्ताना व्यवहार रखेंगे, उन्हें उत्तरदायित्व वाले काम सौंपेंगे, उपयुक्त सभी।
तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सारे काम जो है हम कर सकते हैं। अगला देखिए, आवश्यकता का अनुक्रम का मैस्लो का सिद्धांत से संबंधित है, तो ज्ञान निष्पा-, कार्य निष्पादन, ज्ञान, अभिवृत्ति या अभिप्रेरणा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अभिप्रेरणा से संबंधित है। नेक्स्ट आपके पास, किसी बच्चे को सीखने के लिए प्रोत्साहित करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है? तो यहाँ पर जो है राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए, ठीक है, जो पहले से ही उद्देश्य है उन्हें सही दिशा देना, ठीक है। नेक्स्ट, विद्यार्थी शिक्षार्थी व्यक्तिगत विभिन्नता को प्रदर्शित करते हैं, अतः एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? क्योंकि जो है बच्चे अलग-अलग जो है इंडिविजुअल डिफरेंसेस रखते हैं अपने आप में, तो इस कारण से हमें एज ए टीचर जो है हम क्या कर सकते हैं? तो सिंपल सी बात है, उनके जो अधिगम के विविध अनुभव हैं उनको अपनाना। अपनाना का मतलब उनके जो अनुभव है उनको एक्सेप्ट करना, उनको सम्मान देना। अगला देखिए, पांचवीं कक्षा का एक छात्र जो दृष्टिहीन है उसके साथ क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर देखिए आप, नेक्स्ट सबसे सॉरी सबसे जो सुटेबल आंसर है वो ऑप्शन फर्स्ट है, कक्षा में उसके साथ सामान्य रूप से ही व्यवहार किया जाए, जो कि समावेशी शिक्षा, शिक्षा का लक्ष्य है, और श्रव्य सीडी के माध्यम से उसको सहायता प्रदान की जाए, क्योंकि उसको स्पेशल नीड भी है, तो उसकी स्पेशल जो नीड है उसको भी पूरा करना जरूरी है, तो इसलिए उसको ये श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता दी जाए। अगला, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? तो बताइए यहाँ पर कौन सा सत्य नहीं है। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है दोस्तों, जो शिक्षण है यानी टीचिंग वो निर्देश है, ऐसा नहीं होता है। निर्देश यानी कि इंस्ट्रक्शन टीचिंग नहीं है। टीचिंग का मतलब होता है कि जब बच्चे को बच्चे को मतलब एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि उसको ज्ञान देना और साथ ही साथ अधिगम जो उसका होना चाहिए, केवल इंस्ट्रक्शन देना जो है वो टीचिंग नहीं है। टीचिंग का में पूरा का पूरा इस प्रकार की चीज़ें होती हैं, ऐसी गतिविधियाँ, ऐसा प्रदर्शन जिसके माध्यम से आप छात्र छात्राओं के लिए एक रोल मॉडल की भांति काम करते हैं, तो वो, वो पूरा का पूरा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर आता है। अगला देखिए, कक्षा में रचनात्मकता के विकास के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता नहीं है?
क्या होगा राइट आंसर? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। ओके, व्याख्यान देने की यानी कि लेक्चर देने की ज़रूरत नहीं है। अगला देखिए, एक शिक्षिका अपने शिक्षक शिक्षण में दृश्य श्रव्य सामग्री और शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करती है क्योंकि, यहाँ पर देखिए ऑप्शंस को अपने, वे शिक्षार्थियों को वैविध्य उपलब्ध कराते हैं, इसमें इनमें अधिकतर इंद्रियों का इस्तेमाल का उपयोग सीखने को संवर्धित करता है, वे शिक्षक को आराम देते हैं या वे प्रभावी आकलन को सुगम बनाते हैं। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहाँ पर जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, क्योंकि मैं कई बार बता चुका हूँ आपको कि टीचिंग जो एड्स होती हैं या ऑडियो विजुअल एड्स होती हैं उसका उसका मकसद ही यही होता है कि हम मैक्सिमम जो बच्चे की इंद्रियाँ हैं उनको सक्रिय कर सकें, और जब अधिकतम इंद्रियों का उपयोग होगा तो वो सीखने को संवर्धित यानी उसको इंक्रीज करेगा। नेक्स्ट, प्रभावी जो शिक्षण प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण कारक है, तो सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या होगा यहाँ पर देखिए, अगर हमें प्रभावी यानी इफेक्टिव टीचिंग करनी है तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक होगा कौन सा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, शिक्षक विद्यार्थी संवाद। जब संवाद होगा उसके माध्यम से विचारों का आदान प्रदान होगा, तभी क्लास के अंदर एक डेमोक्रेटिक माहौल बनेगा और उससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सीखेंगे। ठीक है, तो ये था हमारा इस टॉपिक के अंदर डिस्कशन। आई होप आप लोगों को ठीक लगा होगा, और अभी के लिए इतना काफ़ी है। जल्दी मिलते हैं नए टेस्ट के साथ। ठीक है, thank you so much, have a good day.